नमस्कार, मैं पवन कुमार आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel job with PD में। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि DSSB PGT यानी पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की सैलरी कितनी होती है, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर को कौन-कौन से भत्ते मिलते हैं, इन भत्तों यानी अलाउंस को जोड़ने के बाद में टोटल सैलरी कितनी होगी, सैलरी से कुल कितनी और किस प्रकार कटौती होती है, कटौती के बाद में आपकी नेट सैलरी कितनी होगी, साथ ही साथ सैलरी हर साल किस प्रकार व कितनी बढ़ेगी, इन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलेंगे। तो आप इस वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखना, वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा। तो आप अभी से इसे लाइक और शेयर कर देना। इसी प्रकार के और भी बेहतरीन वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। दोस्तों, पीजीटी यानी पोस्ट ग्रेजुएट टीचर का जो ग्रेड पे होता है वो होता है चार हज़ार आठ सौ रुपये। सेवन्थ पे कमीशन के बाद है जो पीजीटी टीचर की सैलरी होती है, बेसिक सैलरी, वो होती है सैंतालीस हज़ार छः सौ रुपये। बेसिक सैलरी के अलावा आपको कई प्रकार के अलाउंस यानी भत्ते मिलते हैं, जैसे DA, DNS allowance, HRA, house rent allowance यानी मकान किराया, टीए ट्रांसपोर्ट अलाउंस, और इसके अलावा आपको ट्रांसपोर्ट अलाउंस पे भी आपको डीए मिलेगा, यानी डीए ऑन टीए भी आपको मिलता है। सबसे पहले हम बात करें डीए की, तो डीए की वर्तमान दर है वो है सत्रह प्रतिशत है। डीए ये हर साल बढ़ता रहता है, तो जल्दी उम्मीद है कि यह बढ़कर इक्कीस प्रतिशत हो जाएगा। एचआरए की दर है दोस्तों वो दिल्ली के अंदर चौबीस प्रतिशत है, क्योंकि जिस शहर की जनसंख्या पचास लाख से अधिक होती है तो उस शहर के अंदर आपको चौबीस प्रतिशत एचआरए मिलता है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि आपको सैलरी की कैलकुलेशन किस प्रकार करनी है। सबसे पहले जितनी भी आपकी बेसिक सैलरी है उसका आपको डीए निकाल लेना है। आपकी बेसिक सैलरी है सैंतालीस हजार छह सौ रुपये, आपको डीए मिल रहा है सत्रह प्रतिशत, तो इसका सत्रह प्रतिशत हो जाएगा आठ हजार बानवे रुपये। इसी प्रकार बेसिक सैलरी का एचआरए यानी चौबीस प्रतिशत निकाल लेना है, तो ये हो जाएगा ग्यारह हजार चार सौ चौबीस रुपये। दोस्तों दिल्ली के अंदर टीए यानी ट्रेवलिंग अलाउंस मिलता है छत्तीस सौ रुपये, डीए ऑन टीए मिलेगा यानी छत्तीस सौ रुपये का सत्रह प्रतिशत हो जाएगा छह सौ बारह रुपये। दोस्तों जितने भी आपको ये अलाउंस मिले हैं अगर इनको हम बेसिक सैलरी के अंदर ऐड कर देते हैं तभी आपकी ग्रॉस सैलरी बन जाती है। आपकी बेसिक सैलरी होगी सैंतालीस हजार छह सौ रुपये, प्लस आपको डीए मिला है आठ हजार बानवे, प्लस आपको जो एचआरए यानी हाउस रेंट अलाउंस मिला है ग्यारह हजार चार सौ चौबीस रुपये, प्लस आपको जो टीए मिला है छत्तीस सौ रुपये, प्लस टीए ऑन डीए छह सौ बारह रुपये। इन सभी को हम ऐड कर देते हैं तब आपकी ग्रॉस सैलरी बन जाएगी जो कि होगी इकहत्तर हजार तीन सौ अट्ठाईस रुपये। दोस्तों जो मिलती है वो ग्रॉस सैलरी नहीं मिलती है, वो नेट सैलरी मिलती है, यानी ग्रॉस सैलरी से कुछ कटौती होती है। दो कटौतियां होती है, एक कटौती होती है एनपीएस के रूप में। एनपीएस यानी बेसिक का दस प्रतिशत प्लस डीए का आपका दस प्रतिशत की कटौती होगी, तो ये लगभग पाँच हजार पाँच सौ अड़सठ रुपये की आपकी कटौती होगी। इसी प्रकार एक इनकम टैक्स और जीएसआई के रूप में कटौती होती है जो कि लगभग पंद्रह सौ रुपये के आसपास आपकी कटौती होगी। इन दोनों कटौतियों के बाद में जो आपकी नेट सैलरी होगी वो होगी चौंसठ हजार दो सौ बीस रुपये। ये दोस्तों आपकी पहले सैलरी होगी जो कि अकाउंट के अंदर आपके सीधे ट्रांसफर कर दी जाएगी। पहले वर्ष है आपकी सैलरी यही रहेगी। अब हम बात कर लेते हैं कि सैलरी हर साल किस प्रकार बढ़ती है। एक तो दोस्तों डी है वो हर साल बढ़ता रहता है, तो उसी के अकॉर्डिंग आपकी सैलरी भी बढ़ेगी, क्योंकि अगले साल ये डी ए सत्रह प्रतिशत इक्कीस प्रतिशत हो जाएगा, तो आपको जो बेसिक सैलरी है उसका इक्कीस प्रतिशत निकाल लेना है, तो इसी के अकॉर्डिंग आपकी एक सैलरी बढ़ेगी। इसके अलावा बेसिक सैलरी है वो भी हर साल बढ़ती रहती है। जो पहले साल आपकी बेसिक सैलरी सैंतालीस हज़ार तीन छः सौ रुपये है, वही सैलरी अगले साल इसके अंदर तीन प्रतिशत का और इंक्रीमेंट होगा, तो आपको सैंतालीस हज़ार छः सौ का तीन प्रतिशत निकाल कर आपको इसी के अंदर ऐड कर देना है, तो आपकी सेकंड वर्ष बेसिक सैलरी हो जाएगी। इसी प्रकार दोस्तों हर साल बेसिक सैलरी के अंदर तीन प्रतिशत का इंक्रीमेंट लगता है और आपको जो अलाउंस मिलते हैं वो बेसिक सैलरी पे मिलते हैं, यानी सेकंड वर्ष जो आपको अलाउंस मिलेंगे वो आपको सैंतालीस हज़ार छः सौ पे नए मिलकर सैंतालीस हज़ार छः सौ प्लस इसका तीन प्रतिशत के आपको ऊपर हो अलाउंस है वो मिलेंगे। दोस्तों इस प्रकार आपकी सैलरी है वो हर साल बढ़ती रहेगी। मैंने इस वीडियो में कोशिश की है कि आपको पीजीटी टीचर की सैलरी के रिगार्डिंग हर हर इन्फॉर्मेशन है वो आपको प्रोवाइड करवा सकूं। इसके अलावा आपका किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट रह गया हो तो आप हमें कमेंट है वो जरूर कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आज का वीडियो आपको जरूर पसंद आए, तो आप अभी से लाइक और शेयर है वो जरूर कर देना। इसी प्रकार की और भी बेहतरीन वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। फिर मुलाकात होगी इसी प्रकार एक और बेहतरीन वीडियो के साथ। तब तक आप हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, देखते रहना जॉब विद पीडी। जय हिंद, जय भारत।